हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टॉड़ी विद अर्शी में अगर आपको तिग्नोमेट्री समझ नहीं आती है और तिग्नोमेट्री से बहुत ज्यादा डल लगता है तो इस वीडियो को एक बार लास तक देखी आपको सारे सूत्र, सारी सबसर्ण काएं, चुटकियों में याद हो जाएंगी तो चलिए शुरू करते हैं तिग्नोमेट्री की सबसे आसान क्लास को तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो तिग्नोमेट्री की शुरुवात होती है समकोड तिरुभुज से अब ये समकोड तिरुभुज क्या होता है समकोड तिरुभुज सबसे पहले बात करते हैं कि तिरुभुज क्या होता है यानि कि त्री भुज तीन भुजाओ वाले को हम कहते हैं त्री भुज कोई भी हो जिसकी तीन भुजाए होंगी उसको हम कहेंगे 3 भुज और यह समकोड क्या होता है जिसमें एक एंगल 90 डिगरी का हो जाए जिसे ये एंगल 90 डिगरी का है तो ये बन जाएगा समकोड 3 भुज तो तिगनोमेटरी की शुरुआत यहीं से होती है तो इन्हें नाम दे देते हैं A, B, C तो ये 90 डिगरी के सामने वाला जो होता है इसको हम कहते हैं कर्ड और इसको के से रिनॉट कर सकते हैं अब इसमें से एक एंगल होता है ठीटा का अब ये ठीटा एंगल ये वाला भी हो सकता है ये वाला भी हो सकता है अगर एंगल ठीटा ये है तो इसके सामने वाला हो लंब और इसको शौर्ट में कह सकते हैं हम L और जो बचा उसको हम कह देंगे अधार और इसको हम शौर्ट में कहेंगे A अब अगर ये समकोड तिरुभुच ऐसे बना हो ये वाला एंगल हमारा ठीटा हो ये 90 हो तो हमारा लंब क्या हो जाएगा ये हो जाएगा हमारा लंब और ये हो जाएगा हमारा अधार और ये 90 के सामने वाला हो जाएगा हमारा कड़ तो basically ठीटा के सामने वाला لم होता है और जो बचता है वो अधार होता है अब ये ठीटा कोई सवे एंगल हो सकता है अब यहां entry होती है पाइथा गोरस जी की तो पाइथा गोरस जी ने क्या किया? पाइथा गोरस इन्होंने एक formula निकाला इन्होंने कहा कि अगर हमें अधार और लंपता हो तो हम कड़ निकाल सकते हैं यानि कि अगर हम तीनों में से कोई भी दो पता हो तो हम तीसरा निकाल सकते हैं उसके लिए इन्होंने एक फॉर्मूला दिया क्या कहा इन्होंने कि भई कड़ का स्कॉायर करोगे तो वो अधार का स्क्वायर पिलस लंब के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा इससे क्या फायदा होगा हमारा अगर हमें कण और लंब पता है तो हम अधार निकाल सकते हैं अगर हमें अधार और कण पता है तो हम लंब निकाल सकते हैं इसी को हम कहते हैं पाइथागोरास पिरमे और हम इनको शॉर्ट में कैसे लिख सकते हैं, कड़ को लिख सकते हैं, के का स्कॉयर, अधार को लिख सकते हैं, एक का स्कॉयर, और लम्प को लिख सकते हैं, एल का स्कॉयर, तो ये बना हमारी पाइथागोरास पिरमे, अब कोई और आया उसने कहा कि भई हमें तो इस Theta की Value भी चाहिए, आप हमें Theta की Value निकाल कर दीजिए, तो इसके लिए बनें Sin Theta, Cos Theta और 10 Theta, इस Theta की Value निकालने के लिए बनाए गए Sin Theta, Cos Theta, तो इनकी Value कैसे होती है, साइन की वैली होती है लंब बटे कड, कॉस की वैली होती है अधार बटे कड, टैन की वैली होती है लंब बटे अधार अब किसी और का फिर दुमा घूमा उन्होंने कहा कि भई अगर मैं इन सब को उल्टा कर दू तो क्या होगा तो उन्होंने इन सबको उल्टा कर दिया, लंबटे कर था, कड़बटे लंब कर दिया, इसको भी कड़बटे अधार कर दिया, इसको भी अधार बटे लंब कर दिया, उन्होंने कहा कि अब क्या होगा, तो अब इन्होंने इसका नाम रखा, कॉसेक ठीटा, इसका रखा, सॉर नीचे कड़ है, किसके नीचे अधार है, कैसे याद रखें इन सबको, तो इसको याद रखनी के एक short trick है, आप याद रखें सिर्फ लाल बटे कका, बस आपको इतना सा याद रखना है, लाल बटे कका, सबकी value निकल कर आ जाएगी, देखें कैसे, लाल को कैसे लिखेंगे हम, योग्यल लाल और कका को के के एत, बस ये बन गई साइन की value, ये बन गई कॉस की, और ये बन गई टैन की, और अगर हम उल्टे चलें, ऐसे चलें, तो ये बन गई कॉसेक की, और ये बन गई सेक की, और ये बन गई कॉट की, तो हमें क्या याद रखना है, लाल बटे कका, अब बात आती है तिगनोमेट्री सरसमीकाऊंगी तो अगर आप बुक में देखें तो बहुत सारी सरसमीकाई लिखी हुई हैं तो हम इनको कैसे याद रखें हम तो सब भूल जाते हैं तो इसको सबको याद रखने की कोई जरूरत नहीं है आपको सिर्फ तेन याद रखनी है उन्हें भी याद रखने का एक मैं बहुत ही असान तरीका बताऊंगी आप ये याद रखें कि साइन और कॉस जो हैं वो दोनों बिल्कुल सगे हैं या तो आप इने समझ लिए कि ये दोनों हजबेंट वाइफ है एकदम सगा करीबी रिष्टा है इनका साइन का और कॉस का और टैन का और कॉस सैक और कॉट का इन दोरों का जो रिष्टा है आपस में बहुत ही सगा वाला है तो इनका जो स्कॉयर करते हैं हम यहां पिलस लगाते हैं तो ये वन मनता है मतलब इन दोनों को जोड़ने पर एक मिल रहा है ये दोनों बड़े सगे हैं ऐसे ही ये दोनों बहुत सगे हैं, इनको माइनस करने पर 1 मिल रहा है, ऐसे ही ये दोनों सगे हैं, इनको माइनस करने पर 1 मिल रहा है, तो sin को cos के साथ रखना है, sec को 10 के cos sec को cot के और वो सब क्या हो जाएंगे, 1 के बराबर बस आपको इन तीनों को याद रखना है आपको जो भी सरसमीगाएं बनानी हों बस आप इनको side में लिख लिए अब जैसे आपको cos की value निकालनी है मैं यहाँ side में निकाल के देती हूँ cos square theta क्या हो जाएगा? यहाँ तो 1 रहेगा और यह sin square theta जो है इधर चला जाएगा minus में तो cos की value क्या आगई? 1 minus sin square theta ऐसे ही सेक की, टैन की, को, सेक की, कॉड की जिसकी निकालनी हूँ आप एकदम से side में निकाल सकते हैं आपको सब को याद रखेंगी कोई जरूरत नहीं है आप सिर्फ 3 को याद रखें बाकी सब आप ऐसे निकालते रही है अगर सबको याद रखेंगे तो आप कुछ भी यान नहीं रख पाएंगे बस आप ये तीनों याद रखिए अब आतने हैं हमारे तिगनोमेत्री पूरक कोड़ अब ये क्या होते हैं अब देखिए किसी का फिर से दिमाग घुमा उसने क्या किया कि जो ठीटा है अगर मैं इसको 90 में से माइनस कर दू तो क्या होगा तो उसने क्या काम किया जो सारे ठीटा थे उन सबको 90 में से उसने माइनस कर दिया उसने कहा कि भी अब क्या होगा तो अभी मैंने आपको बताया था ये साइन और कॉस जो हैं का तो क्या होगा साइन नाइन टी माइनस ठीटा क्या हो जाएगा कॉस ठीटा क्योंकि ये दोनों बहुत सगे हैं और कॉस नाइन टी माइनस ठीटा क्या होगा साइन ठीटा हो जाएगा ऐसे ही टैन का सगा कौन है कॉट तो यहां आ जाएगा कॉट ठीटा कॉट का सगा कौन ह और cos sec का सगा कौन? sec theta तो ये हो गए हमारे पूरा code sin 90-theta cos theta हो जाएगा cos 90-theta sin theta ऐसे ही ये सारे बहुत ही असानी सा आपको याद हो जाएगे अब आती है हमारी Tignometry Sanley इस Sanley में क्या होता है? हमें sin की 0, 30, 45, 60, 90 इन सब पे value याद करनी होती है ऐसे ही sin, cos, ten, cos, sec, cos, sec सबकी value इन एंगल पर हमें याद रखनी होती है जो कि बहुत जादा hectic काम होता है तो आपको एक line तो याद करनी ही पड़ेगी बहुत सारी वीडियोस में बताते हैं कि इस line को भी आप trick से याद कर सकते हो यानि कि sign की values को भी आप trick से याद रख सकते हो लेकिन वो और जादा hectic हो जाता है अगर आप sign की values याद रख लेते हो तो पूरी sign नी बनाना आपकी नहीं असान रहता है और इस sign की values को कैसे याद रखी तो मैंने यहाँ एक line लिखी है इस line को आप गाते गाते याद कर रख सकते हो इसको बहुत ही असान है याद रखना देखें मेरे साथ पढ़िए जीरो आधा आधे पे रूट अंडूट थ्री बटे दो और एक बस ये line आपको याद रखनी है तो देखें भरते हैं इसको sign का और cost का बहुत गहरा रिष्टा है तो ये बस एक दूसरे के उल्टे होते हैं हमने हाँ से 0 से भरा है इसमें हम भरेंगे यहाँ 1 से पहले हम भरेंगे 1 फिर भरेंगे हम अंडूट 3 बटे 2 फिर भरेंगे 1 अपॉन अंडूट 2 फिर 1 बाइ 2 और फिर 0 मैंने बताया था ना ये sign और cost जो हैं वो husband wife है जिसे husband wife एक दूसरे से उल्टे चलते हैं ऐसे ही ये दोनों भी एक दूसरे से उल्टे चलते हैं ये चल रहा है 0 से लेकिन cost कह रहा है मैं तो चलूँगा 1 से जिसी की normal husband wife में होता है ऐसे ही ये sign चल रहा है 0 से तो cost चलेगा 1 से तो हमारी cost की value भी भरी गए और ये जो 10 होता है 10 theta इसी कस्टू होता है sign theta upon cost theta ये भी आपको याद रखना पड़ेगा तो यहां से हम sign और cost की values को divide करते जाएंगी तो हमारे पास 10 की value आ जाएगी जैसे 0 बटे 1 करेंगी तो हमारे पास आएगा 0 1 by 2 एक value निकाल के दिखा दती हूँ 1 by 2 upon and root 3 by 2 इन दोनों को मैंने divide किया 0 से 0 गया क्या बच्चा 1 upon and root 3 तो यहां आ जाएगा 1 upon and root 3 इन दोनों को एक दूसरे से भाग करेंगी तो आएगा 1 क्योंकि यह भी 1 upon and root 2 है यह भी 1 upon and root 2 है तो दोनों एक दूसरे को काट देंगे अब यहां देखिए 2 से 2 कर जाएगा यहां एगा and root 3 यहां है 1 upon 0 तो जब भी 0 upon में होता है तो वो मन जानता है infinity तो यहां आ गया infinity अब मैंने बताया था 10 और कोट का गहरा रिष्टा है यह दोनों husband and wife है तो 10 का उल्टा चलेगा कोट 10 कहरा है मैं तो 0 से चलूँगा तो कोट चलेगा infinity से यह infinity and root 3 1 1 upon and root 3 0 आप देखिए अब बात आती है सैक की जो सैक होता है वो होता है कोस का उल्टा सैक इजी कस्टू होता है 1 upon cos theta तो कोस की value को उल्टा कर देगे तो हमारे पास आ जाएंगी सैक की value तो कोस की value है 1 1 का उल्टा तो 1 रहेगा इसका उल्टा कर देते हैं 2 upon and root 3 हो जाएगा इसका उल्टा करते हैं and root 2 हो जाएगा इसका उल्टा करते हैं 2 यह दोनों husband wife हैं तो यह चलेगा infinity two and root two two upon root three और यह वन लोग बन गई हमारी तिक्नोमेट्री सांडी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हाँ ऐसी important important वीडियो मिलती रहती हैं